तो आजकल जो स्मार्ट वॉचेज मार्केट में लॉन्च हो रही है, उनका जो डिजाइन और स्टाइल है वो ऑलमोस्ट सिमिलर सा ही है। और रिसेंटली हमने कुछ रगेड स्मार्ट वॉचेज देखी जो कि थोड़ा सा डिफरेंट था नॉर्मल स्मार्ट वॉचेज से। बट आज हमारे पास एक डिफरेंट लुक एंड फील वाली smart watch है, वो है fire-boltt की तरफ से और ये है fire-boltt quantum. तो ये smart watch एक Stainless Steel smartwatch है और आज हम इस वीडियो में देखेंगे कैसी है smart watch और क्या है इसके फीचर्स और मेनली मुझे देखना है कैसा है इसका लुक एंड फील। और गाइज अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक का बटन दबा देना। तो जल्दी से शुरू करते हैं ये वीडियो। तो ये है इसका बॉक्स और बॉक्स पर हम देख सकते हैं fire-boltt quantum, ये एक Bluetooth Calling smartwatch है। ये है इसकी पिक्चर और ये एक Stainless Steel smartwatch है। जो डिस्प्ले है इसका वो है 1.28 इंच का एच डी डिस्प्ले और यहाँ हम देख सकते हैं इसके कुछ और फीचर्स, वो है Spo2 Monitoring, heart rate monitoring, sleep monitoring, multiple sports modes और ये IP67 water resistant है। इस साइड हम इसकी ऐप देख सकते हैं, वो है एच बैंड। तो जो ऐप इस टाइम है वो डिफरेंट है। Usually Fire-Boltt D F eight use करता है, बट this time जो ऐप है वो है एच बैंड। पीछे की साइड इसके कुछ और फीचर्स हैं और यहाँ इसका एम आर पी वो है 19,999 और जिसका लॉन्च प्राइस है वो है two triple nine. So two triple nine में आपको मिल रही है एक Stainless Steel smartwatch जो लग रही है गुड डील। तो जल्दी से देखते हैं बॉक्स के कॉन्टेंट एंड देखते हैं बॉक्स में क्या मिलता है हमें। तो सबसे पहले हमें मिल जाता है, तो सबसे पहले मिल जाती है हमें वॉच और ये है हमारी वॉच। ये वॉच दो कलर्स में आती है, वो है green and red and black. तो ये है ग्रीन। तो जल्दी से मैं वॉच को दिखा देता हूँ आपको कैसी दिख रही है वॉच। तो ये है हमारी watch and guys stainless steel है वॉच, तो थोड़ी सी ये हैवी है और बट इसका जो लुक एंड फील है मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ऊपर की साइड में जो मिल रहा है कि ग्रीन कलर का इसका टेकीमीटर और यहाँ पे कुछ नंबर्स हैं और जो बॉडी वाइज ये पूरी Stainless Steel है। तो अभी रखते हैं इस वॉच को साइड में और देखते हैं बॉक्स में और क्या मिलता है। तो बॉक्स में मिलता है हमें एज यूजुअल एक इसकी चार्जिंग केबल। तो यहाँ मिलते हैं हमें डॉक्यूमेंटेशन। तो ये है इसकी यूजर गाइड और ये कुछ गिफ्ट कार्ड्स हैं। और एक और चीज मुझे यहाँ दिख रही है वो है ये। तो गाइज ये जो डिवाइस है इस इसकी Stainless Steel के जो स्ट्रैप की लेंथ आप एडजस्ट कर सकते हो। एंड गाइज जैसे मैंने आपको पहले बोला कि मुझे इसका जो डिजाइन है वो काफी अच्छा लग रहा है, काफी क्लासी लग रही है। और ये वॉच एक लक्स एडिशन में आ रही है। तो लक्स एडिशन इनका प्रीमियम सेगमेंट होगा जिसमें ये लग्जरी वॉचेस निकालेंगे और ये इसकी पहली smart watch है। तो ये मैंने उतार दी है इसकी प्रोटेक्टिव फिल्म स्ट्रैप से और जो स्ट्रैप्स की क्वालिटी है गाइज, इसकी जो डिजाइन मुझे काफी अच्छा लग रहा है और इसमें जो शाइनी है ये काफी ज्यादा शाइन कर रहा है। तो इसका जो क्लोजिंग मैकेनिज्म है वो ऐसा कुछ है। तो पहले आप इसको प्रेस कर सकते हो, फिर इसको बंद, और ऐसे हो गई है वॉच लॉक। तो ये है इसका ऊपर का डिज़ाइन। ये एक पहली Stainless Steel smartwatch है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो एक्चुअली जो नॉर्मल स्मार्ट वॉचेज है लोग यूज़ कर लेते हैं उसे कैजुअल यूजेज के लिए, बट अगर आप ऑफिस जाते हो और आपको एक लग्जरी smart watch चाहिए और थोड़ी सी कैजुअल लुक से डिफरेंट, तो ये जो smart watch है उसके लिए काफी अच्छी है। और एज यूजुअल मैंने smart watch पहले से ही पहन के यूज करना शुरू कर दिया था और दो तीन दिन से smart watch को मैं यूज कर रहा हूँ। मैं कह सकता हूँ कि जिसका लुक एंड फील है वो काफी डिफरेंट है। तो स्मार्ट वॉचेस तो आजकल बहुत सारी अवेलेबल हैं, but formal look and feel की smart watch बहुत ही कम थी और ये जो smart watch है ये एक पहली smart watch बजट में आती है और इसका जो प्राइस मैंने बताया आपको two triple nine. So two triple nine आपको मिल रही है एक budget smartwatch, वो भी फॉर्मल लुक एंड फील में Stainless Steel बॉडी के साथ। तो करते हैं इसकी ओवरव्यू की बात। तो फ्रंट में मिल जाती है हमें 1.38 इंच की डिस्प्ले। तो ये नॉर्मल डिस्प्ले है, ये amoled Display नहीं है। और एक चीज़ और अगर आपने देखी हो तो वहाँ मिलता है ऊपर टैकीमीटर। तो ये जो टैकीमीटर है इसको आप ऐसे रोटेट कर सकते हो। तो जो टैकीमीटर के जो नंबर है यूजुअली रिप्रेजेंट करते हैं कुछ, बट I guess ये जस्ट लुक एंड फील के लिए, because जो टैकीमीटर स्टार्ट होता है वो यहाँ से कुछ 400 या 500 से शुरू होता है और इधर जाता है 50-55 पे। बाकी ओवरव्यू की बात करें तो साइड मिल जाता है हमें एक क्राउन, तो एक नॉर्मल क्राउन है, फंक्शन बटन है और यहाँ इसका माइक, और पीछे की साइड मिल जाते हैं इसके सेंसर्स और चार्जिंग पॉइंट, और इस साइड यहाँ मिल जाता है इसका स्पीकर। ये जो वॉच है थोड़ी सी हैवी है, बट अगर आप ऑलरेडी यूज करते हो एक फॉर्मल वॉच जैसे कि सिटीजन, कैसियो और राडो की, तो ये जो Stainless Steel Smartwatch है मुझे लगता है आपको काफी अच्छी लगेगी। अगर बात करें इसके फीचर्स की तो ये है इसका वॉच फेस। तो जो वॉच फेस है वो मुझे काफी अच्छा लग रहा है, इस डिजाइन के साथ काफी अच्छा जा रहा है। और अगर आप यहाँ लॉन्ग प्रेस करोगे तो मिल जाएंगे आपको कुछ और वॉच फेसेस। तो इधर मिलते हैं हमें एक ब्लैक और ये है ब्लैक वॉच फेस। इसके अलावा मिल जाता है ग्रीन वॉच फेस और वो है ऐसा। फिर मिलते हैं हमें कुछ नॉर्मल इनके fire boltt के डिफॉल्ट वॉच फेसेस। इसके अलावा इसमें आप और भी वॉच फेसेस ऐड कर सकते हो कंपेनियन ऐप से, और इसमें कस्टमाइज वॉच फेस का भी ऑप्शन है जिसमें आप अपनी फोटो भी लगा सकते हो इसमें। और अगर बात करें इसके फीचर्स की तो स्वाइप डाउन करने मिल जाएंगे इसकी क्विक सेटिंग्स, और यहाँ पर यूजुअल ऑप्शन है वो है, अ, फाइंड फोन, वाइब्रेशन सेटिंग्स, और यहाँ पर इसका कनेक्शन का स्टेटस है। और अगर स्वाइप अप करने मिल जाएंगे आपको सॉन्ग्स। तो गाइज इस वॉच में आपको वन ट्वेंटी एट एम बी की स्टोरेज मिलती है, तो आप इसमें कुछ सॉन्ग्स भी इसमें डाल सकते हो। और एक और चीज़, इस वॉच से आप अपने ट्रू वायरलेस हेडफोन्स भी कनेक्ट कर सकते हो। और स्वाइप लेफ्ट करने मिल जाएंगे इसके कुछ शॉर्टकट कार्ड्स, और वो है step count, sleep, heart rate, blood pressure, S P O two. तो that's it. और मेन मेन्यू को एक्सेस करने के लिए प्रेस करना होगा क्राउन का बटन, और ये है इसका मेन्यू। तो गाइज यहाँ आप देख सकते हो कि जो इसका टच स्क्रीन है वो काफ़ी अच्छी काम कर रही है और इस मेन्यू में कोई भी लैग नहीं है। तो इवन दो ये सिक्सटी हर्ट्ज की smart watch नहीं है, स्टिल इसका जो टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छा है और डिस्प्ले की क्वालिटी भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। और अगर मेन्यू की बात करें, मिल जाता है सबसे पहले हमें वर्कआउट, और यहाँ पर हमें मिल जाते हैं रनिंग, वॉकिंग, इंडोर रनिंग। तो ये कुछ वर्कआउट मोड्स हैं। तो गाइस जो वर्कआउट मोड्स है वो इतने ही अवेलेबल हैं। और एक चीज़ मैं जरूर कहना चाहूँगा कि ये जो वॉच है वो हेल्थ डेटा के लिए बिल्कुल भी नहीं है, तो इसका जो हेल्थ डेटा है वो नॉर्मल रेफरेंस के लिए है। बाकी मिल जाता है हमें पेडोमीटर, वो है स्टेप काउंट, एंड then मिल जाता है हमें sleep, heart rate, blood pressure, blood oxygen. Then यहाँ मिल जाते हैं कुछ कॉलिंग फंक्शन। तो ये है इसका डायल पैड।
आपका वर्तमान डेटा बैलेंस एक दशमलव चार नौ जीबी।
तो जैसा आपने सुना जो स्पीकर की वॉल्यूम है वो डिसेंट है, इतनी ज़्यादा लाउड नहीं है। तो कॉल्स के अलावा मिल जाते हैं हमें कॉन्टैक्ट्स जो आप अपनी ऐप से सिंक कर सकते हो, और इस वॉच में आप टेन कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हो। Then मिल जाता है हमें कॉल लॉग्स, नोटिफिकेशन जो कि नोटिफिकेशन की हिस्ट्री। उसके अलावा यहाँ मिल जाते हैं हमें यूजुअल थिंग्स, वो है alarm, stop watch, timer, music. Music के बाद आपको मिल जाता है find phone, camera and settings. तो सेटिंग्स जल्दी से आपको दिखा देता हूँ। तो सेटिंग्स में सबसे पहले मिलती है हमें ब्राइटनेस।
तो गाइज ब्राइटनेस इस वॉच का मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अभी ये फुल ब्राइटनेस है एंड आउटडोर एंड इंडोर दोनों में मुझे इसकी क्वालिटी ब्राइटनेस की काफ़ी अच्छी लगी और स्क्रीन का जो आउटपुट है वो भी अच्छा लग रहा है।
तो ब्राइटनेस के बाद जो ऑप्शन है वो है ऑटो लॉक, और जो ऑटो लॉक है वो है screen time out settings. And उस, उसके बाद में मिल जाता है हमें यहाँ स्विच, जिसे आप कुछ हेल्थ फंक्शन ऑन और ऑफ कर सकते हो। तो यहाँ पर मिलता है हमें H R monitor, B P monitor, H R alert, disconnection alert, raise to wake and movement alert which is idle alert. उसके अलावा यहाँ है एच बैंड, जिससे आप ऐप का क्यू आर कोड देख सकते हो, डायल जो है different watch faces, notification, about, इरेज डेटा जो है factory reset and power off. तो ये थे वॉच के फीचर्स और फीचर वाइज ये वॉच मुझे काफी बेसिक सी लगी और इसमें जो हेल्थ फंक्शंस हैं वो भी जस्ट रेफरेंस के लिए है। डेटा की एक्यूरेसी हालांकि ठीक है, बट अगर आप इसको रखोगे टेबल पे और अगर आप इसको पहनोगे नहीं तब भी मैंने देखा समटाइम्स ये हार्ट रेट और Spo2 दिखा रहा है, तो इतना रिलायबल नहीं है इसका हेल्थ डेटा। और बात करूं मैं इसकी स्लीप ट्रैकिंग की, तो स्लीप ट्रैकिंग के लिए वॉच बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है। मैंने कोशिश जरूर करी इस वॉच को पहन के सोने की, बट ये इतनी हैवी थी कि मुझे थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट सा फील हो रहा था और मैंने इसको उतार के साइड में रख दी। बट जो वर्कआउट मोड और स्टेप काउंट्स है उसकी जो एक्यूरेसी है मुझे ठीक ठाक सी लगी। तो अगर बात करते हैं इसकी ऐप की, तो ऐप काफी ज्यादा बेसिक है और ऐप पर हमें यहाँ मिल जाएगी ऊपर कुछ स्टेप काउंट की डिटेल, यहाँ पे कनेक्शन का स्टेटस और इधर आपको दिख जाएंगे step count, sleep, heart rate, blood pressure and then यहाँ पर मिल जाएंगे आपको कुछ वर्कआउट मोड्स और उसके अलावा यहाँ मिल जाएंगे आपको वॉच की सेटिंग्स। तो वॉच की सेटिंग में सबसे पहले यहाँ नोटिफिकेशन की सेटिंग्स, तो यहाँ पर आप ऐप चूज कर सकते हो जिसकी आपकी नोटिफिकेशन आपको चाहिए। तो बात करते हैं इसकी कॉल नोटिफिकेशन की, तो दिखा देता हूँ कैसी कॉल नोटिफिकेशन इसमें आती है। तो ऐसी कुछ नोटिफिकेशन इसमें आ जाती है, तो ऊपर दिख जाता है आपको कॉलर का नेम और यहाँ जो ऑप्शन है दो ही ऑप्शन है, कॉल काटने का और उठाने का। तो इसमें भी क्विक रिप्लाई फीचर आपको नहीं मिलता है। तो अगर बात करें इसकी मैसेज नोटिफिकेशन की, तो कुछ ऐसी मैसेज नोटिफिकेशन दिख जाती है। तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा मैसेज का प्रीव्यू। तो अगेन इसमें भी क्विक रिप्लाई का फीचर नहीं मिलता और इस वॉच में भी इमोजी सपोर्ट आपको नहीं मिलता। तो बाकी इसकी ऐप में आपको मिल जाएंगे कुछ और डिटेल्स, वो है अलार्म की settings, sedentary reminder, heart rate alert, raise to wake. तो बात करें इसकी रेस टू वेक की, तो रेस टू वेक इसका डिसेंट है। तो देखते हैं कैसा काम करता है। तो ये है मैंने कर दिया इसका रेस टू वेक और जैसा हमने देखा कि जो इसका रेस टू वेक है उसका रिस्पॉन्स ठीक ठाक सा है। इसमें अगर वॉच इसमें वापस कर दो तो ये स्क्रीन बंद हो जाएगी, तो ऐसे करने पे ये ऑन हो जाएगी और ऐसे करने पे ये ऑफ हो जाएगी। तो डायल सेटिंग्स है यहाँ पे इसके जो डिफॉल्ट वॉच फेसेस है वो हैं और यहाँ पर फोटो वॉच फेस, जिसे आप कस्टम वॉच फेस लगा सकते हो। तो इस smart watch के लिए कुछ क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस भी हैं और उनके जो ऑप्शन है वो कुछ ऐसे हैं और ठीक ठाक से ऑप्शन है। तो गाइज ये थी smart watch fire boltt की quantum and look and feel में smart watch मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी। और अगर आपका स्टाइल है Stainless Steel वॉचेस का, तो ये जो smart watch है fire boltt की quantum आपको काफी ज्यादा अच्छी लगेगी। पर्सनली मेरा स्टाइल नहीं है, मुझे रगेड smart वॉचेस ज्यादा पसंद है, बट अगर आपकी जो स्टाइल प्रेफरेंस Stainless Steel वाली है तो आपको ये वॉच काफी ज्यादा अच्छी लगेगी। और अगर आप इस वॉच को खरीदना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक का बटन जरूर दबा देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.